Hello friends, welcome my YouTube channel Akshay knowledge में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि कल का जो हमने वीडियो अपलोड किया था वो हमारे इस टॉपिक से जो आप देख रहे हैं, जैसे कि valmiki ramayan, इसके बारे में हमने जो कल वीडियो बनाया था वो हमारा वीडियो कंप्लीट नहीं था। तो जो स्टोरी हमारी चल रही थी, तो देख रहे हैं कि कल का जो वीडियो था हमारा, तो कुछ ये सारी चीज़ों का टॉपिक हमने कल रीड किया, हमने जाना इसके बारे में, है ना। तो कल हमने यहाँ तक तो एंड कर दिया। इसके आगे की जो हमारी जो नेक्स्ट knowledge है, तो हम जैसे कि आप देख रहे हैं कि हिंदी english दोनों से ये कन्वर्ट है ये ramayan। तो अगर जो english में पढ़ना चाहेंगे तो हम english में पढ़ाएंगे, जो हिंदी में पढ़ना चाहेंगे तो हम उनके लिए हिंदी में convard करेंगे। तो चलिए चलते हैं, पहले तो हम इसकी स्टोरी को हिंदी से जानते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ था कि सीता और राम और सीता ने मानव रूप में किस प्रकार से मानवीय कष्ट सहे और किस प्रकार से उन्होंने पृथ्वी पर धर्म की स्थापना की, इसे वाल्मीकि ने अद्वितीय रूप से ramayan में प्रस्तुत किया है ना। जो वाल्मीकि थे तो उन्होंने बड़े ही खूबसूरत रूप से इसको जो है तो प्रस्तुत किया है ना। अब इसके आगे की जो हमारी स्टोरी है तो summary of the sundar kanda of the ramayan, तो वो अब हमारा हम सुंदरकांड जो ramayan में जो सुंदरकांड है हम उसी ओर अब हम जाने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं। तो क्या है यहाँ पर कि mahendr पर्वत पर चढ़ाई करते हुए हनुमान ने अपना कद बढ़ाना शुरू किया ताकि वे छलांग मार सके, है ना। और पर्वत इनके प्रयास से कंपित हो गया, है ना। और उन्होंने स्वयं कहा कि यदि वे सीता को ढूंढने में असफल रहे तो वे लंका को तहस नहस कर उसे रावण सहित राम के पास लाएंगे। और फिर वन से विदा लेते हुए इंतजार करने को कहा और फिर वे नीचे की ओर झुकने लगे, हवा में झूले और बिच्छू पहाड़ों को कंपित किया, है ना। हम ये सुंदरकांड पढ़ रहे हैं, ये जो हनुमान जी की जो लीला है, जब वो सीता माता को ढूंढने में कितने मतलब अथाह प्रयास किया उसने, तो हम उसके बारे में जान रहे हैं कि उसने मतलब उनको ढूंढने में सब कुछ मतलब भुला दिया, है ना। यहाँ तक कि पर्वत और पहाड़, जो पहाड़ है और जो वृक्ष है, जो जो भी जितनी चीज़ें हैं सब उनके मतलब इस क्रिया से कंपित हो गया। उड़ान से हवा फूलों को ली गई, पहाड़ों की कंपित किया, उड़ान से हवा फूलों को ली गई, है ना। और आकाश में उल्का की तरह छलांग मारी। देवों ने सुरसा को अवरोध के अवरोध के लिए भेजा। उसने कहा कि वे उनके मुख में आ जाए। उन्होंने उस, उसे, उन्होंने उसे उसकी मदद को कहा, पर उन, उसने इनकार कर दिया और कहा कि वे उसके मुँह में प्रवेश करें। किसने कहा? सुरसा ने कहा। सुरसा ने मदद करने को मना किया और इसके बदले में सुरसा ने क्या कहा उनसे कि वो उनके मुँह में प्रवेश करे। तो उन्होंने कहा कि वह मुँह को खोले। किसने? हनुमान जी ने कहा कि वे मुँह को खोलें और उसने अपने मुँह का आकार बढ़ाया तो हनुमान जी ने भी बढ़ाया, एकदम बादल की तरह हो गया। सिर्फ़ एक अंगूठे जितना वो फिर से उसके मुँह में प्रवेश कर गए, है ना? और जब सुरसा ने बहुत बड़ा अपने मुँह को मतलब बड़ा किया तो हनुमान जी ने क्या अपना दिमाग चलाया कि उसने अंगूठी की जैसे जैसे मतलब कहना चाहिए कि मच्छर की उतने बड़े मुँह के हिसाब से तो अंगूठे के बराबर का इंसान कितना होगा एक मच्छर के हिसाब से, है ना? तो वो मच मतलब तो सिर्फ़ एक अंगूठे जितना सिर्फ़ और फिर वह मुँह में प्रवेश कर गए और बाहर निकल कर बाहर निकलकर देवों की प्रशंसा के बीच यात्रा चालू की। और जब उन्होंने अपना यह कर्तव्य दिखाया तो देवों ने उनकी क्या किया? प्रशंसा शुरू कर दिया। और फिर उन्हें शिमिका नामक राक्षसी मिली। वह भी व्यक्तियों को उनकी परछाई देकर खा जाती थी। हनुमान जी के लिए उसने भी अपना बड़ा मुँह खोला। वो फिर से वही क्रिया किया। वह बहुत छोटे बनकर उसके मुँह में घुस गए और उसे मारी डाला। हुँ? फिर आगे हनुमान जी को कोई कष्ट नहीं हुआ। वो सारी मतलब बाधाओं को पार करते हुए अपने कर्म और कर्तव्य को निभाते हुए वो आगे बढ़ते रहे, हैं ना? तो हमें यहाँ बहुत कुछ सीखने को मिलता, मोटिवेशन होता है कि मनुष्य के जीवन में कई तरह की परेशानियाँ आती हैं। हम्म, कोई तो थक हार के वापस लौट जाता है, लेकिन यहाँ पे जो हनुमान जी की जो यहाँ पे जो क्रिया दिख रही है तो हम इंसानों के लिए बहुत बहुत बड़ा मतलब एक मोटिवेशन है कि प्रॉब्लम हमेशा हर किसी की, जब कोई भी आदमी इंसान आगे बढ़ता है तो उसके उसके जीवन में बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स आते हैं। हम्म, तो कोई कोई वो प्रॉब्लम को पार करते हुए अपने दिमाग से वो आगे बढ़ता है और कोई कोई पीछे आ जाता है है ना? और क्योंकि हर इंसान की अपनी अपनी एक व्याख्या होती है कि वो मतलब किसी सीमा को किस हद तक वो पार कर सकता है है ना? और जिसे अपना लक्ष्य दिखाई देता है उसके लिए समस्या शायद कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती। जहाँ की जैसे कि हनुमान जी का लक्ष्य क्या क्या था यहाँ पर? कि सीता माता को ढूंढना। तो उनके सामने ये सारी समस्या कुछ नहीं थी। उन्हें सारी समस्याओं को पार करते हुए वो अपने लक्ष्य की ओर एका एका अपने लक्ष्य की ओर चल दिया, है ना? तो यहाँ से हमें बहुत कुछ सीखना चाहिए। तो लंका के समीप मतलब हनुमान जी को आगे कोई कष्ट नहीं हुआ। लंका के समीप आने पर वो सामान्य आकार के हो गए जैसे वो थे। और लंका का निरीक्षण किया पहाड़ से उतरकर, है ना। पूरे लंका को क्या किया, पहाड़ से उतर कर उसने क्या किया, लंका को पूरी तरह से मतलब जांच पड़ताल किया। उन्होंने देखा कि लंका पहाड़ की तीन चोटियों पर बना है। उन्होंने देखा कि लंका जो है तो पहाड़ की तीन चोटियों पर बनी है, जिसमें खाई और सुनहरे किले हैं, खूबसूरत बगीचे भी देखे। फिर उसने विचार किया कि छोटे वानर का रूप कर रावण की राजधानी में जाएं और सीता के लिए हर निवास को खोजें, है ना। गोधूली होने पर, गोधूली मतलब होता है शाम, मतलब कि न तो रात न तो दिन, है ना। गोधूली होने पर उन्होंने शहर की दीवारों तक पहुंच गए और जहां एक राक्षसनी ने रोका और प्रहार किया। एक राक्षसनी ने देख लिया उन्हें और रोकना रोकना और रोके भी और आक्रमण भी किया, पर उन्हें उसे गिरा दिया। फिर उसने क्षमा मांगी और कहा कि वे मुक्तिदाता है। एक अर्थ उसे उन्हें आने दिया और सीता की खोज के लिए कहा। फिर वे रात्रि की दीवार रात्रि को दीवार लांघ गए और वहां की खूबसूरती देखी। राक्षसों को गाते बजाते व मौज करते विभिन्न कार्य को करते हुए देखा, पर हर तरफ देखने पर भी सीता कहीं भी नहीं दिखाई दी। वो तो अपने लक्ष्य की ओर देखने आए थे, वो तो उनको तो सीता माता को खोजना था, तो उन्हें मतलब न तो उन्हें न तो उन्हें कोई गाने बजाने में कोई इंटरेस्ट था, न तो किसी भी प्रकार से मतलब किसी भी जैसे इतना भव्य महल था तो उन्हें सारी चीज़ों का नज़ारा देखने का कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। वो तो सिर्फ सीता माता को खोजने आए थे, है ना। तो जब वो चारों तरफ देखें तो सीता कहीं दिखाई नहीं दी। अनेक राजभवन देखें पर सब कुछ व्यर्थ था, उन्हें सीता माता कहीं नहीं मिली। फिर वे राक्षसों से सुरक्षित रावण फिर वे राक्षसों से सुरक्षित रावण के महल में घुसे। महल का सौंदर्य देखते ही बनता था, क्योंकि वो रावण की लंका ही सोने की थी, तो उसकी खूबसूरती का तो कोई बात ही नहीं। फिर रथ की तो बात ही क्या, उसमें उन्होंने रथ की बात ही क्या, उसने उसे भी प्रवेश किया और खाद्यान्न तथा पेवे की खुशबू ली, मतलब कुछ खाया पिया वहां पर जाकर उसने, है ना। फिर उतरकर उन्होंने अंतपुरा देखी और मौज में व्यस्त आदमियों और औरतों को भी देखा, है ना। जब उन्होंने आगे बढ़ा लंका में तो सारी जो औरतें थीं तो अपने क्रियाकलाप में व्यस्त थीं और, है ना, और वे और वे सब रावण की ओर एकदम से समर्पित थीं। पत्नियों से घिरा रावण भी गहरी नींद में था। पत्नियों से घिरा रावण जो तो वो गहरी नींद में था और फिर एक अत्यंत रूपवान स्त्री को देखा। हनुमान ने स्वयं से कहा कि वह स्त्री सीता होनी चाहिए, पर उन्हें फिर भी संदेह हुआ। उसने सोचा कि सीता नहीं मिली तो राम जीवन त्याग देंगे। उन्हें तो अपने राम भगवान की चिंता हो रही थी कि सीता माता अगर नहीं मिलेंगी तो राम भगवान कैसे जिएंगे या तो फिर जीवन को त्याग देंगे।
लक्ष्मण राम के प्यार के खातिर मर जाएँगे और लक्ष्मण भगवान जो थे तो वो राम के दुख को देखकर मतलब राम के प्यार के खातिर वो मर जाएँगे। भरत और शत्रुघ्न भी ज़िंदा नहीं रहेंगे। फिर उसने विचार आया कि उसने अभी अशोक वन तो देखा ही नहीं। तत्पश्चात उन्होंने वन की दिव्य शक्तियों को प्रणाम किया और अशोक वन पहुँचे। वहाँ एक महल में उन्हें सीता की, सीता को देखा। सीता गंदी पीत पोशाक में थी जो उसे अनसुईया माता ने दी हुई थी, है ना? और उपवास से अति दुर्बल जिन्हें भयावह राक्षसियों ने घेर रखा था। मतलब व्रत से मतलब व्रत तो नहीं व्रत नहीं कहेंगे हम इसे। मतलब वो उन्होंने खाना पीना सब कुछ छोड़ दिया था, है ना? और एक पेड़ के नीचे एक मतलब गंदे से कपड़े में वो मतलब केवल अपने राम के इंतज़ार में बैठी थी, है ना? जिसे भयानक राक्षसियों ने उन्हें घेर रखा था। उनकी दशा को देखकर उनके पास एक अशोक झाड़ के पीछे बैठकर रोए। मतलब ये सारी चीज़ें देखकर हनुमान जी को काफ़ी कष्ट हुआ और वो एक अशोक झाड़ के नीचे बैठ गए और उनके दुख के कारण वो काफ़ी मतलब रोए भी, है ना? तो इसके आगे की भी जो हमारी इंटरेस्टिंग जो हमारी जो ये टॉपिक है, जो हमारी स्टोरी चल रही है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में भी अपलोड करेंगे, है ना? तो आपको ये वीडियो हमारी कैसी लगी तो इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और हम मिलते हैं चलिए नेक्स्ट वीडियो पर।